Friends, गन्पती बपा आगया सबके घर में, तो मोधक बनाना तो बनता है ना, तो आज हम बना रहे हैं महाराष्ट्रा का पॉपिलर ट्रैदिशनल उखृडित से मोधक, उखृडित से मतलब होता है स्थीम, तो हम स्थीम मोधक बना रहे हैं, जो कि बनता है राइस फ्लोर से और coconut और jaggery से और यह आज हम बनाएंगे बिना मोल्ड के बिना सांचे के तो चलिए बनाना शुरू करते हैं रुपना किस बात का तो शुरू करते हैं मोदल का कवरिंग बनाने से जो के बनता है चावल के आटे से उसके लिए हमने लिए रियो एक कड़ाइं और इसमें डैसी गी दैसी गी डाल रहे हम एक टेबल स्पून और अब डालने इसमें नमक नमक है हमारा बहुती कम बस दो चुटकिया या वन- अब पाल आने के बाद डालेंगे उम इसमें चावल का अटा यह राइस फ्लोर हे हमारा करीबर एक कप अब इन सब को अची तरह से मिक्स करना है और जल्दी में गुमाना है यह गुमाते हुए हमें इस चावल को और इस मिक्स्चर को पकाना है और यह पकाना लेकिन सिफ एक ही मिनट तक है उसे जादा बिल्कुल मत पकाईगा कोई ज़रत नहीं है बस अची तरह से मिक्स हो जाना चाहिए और बस एक मिनट पकाने के बाद इस पर ढखकन रखके इसे छोट दीजे करीबन 5-10 मिनट तक यह अपनी स्टी में पक जाएगा और हलका सा थंडा हो जाएगा तो जब तक यह हमारा चावल का कवरिंग रेडी होता है चलिए हम बनाते है इसका अंदर का स्टफिंग इस मुद्दक का स्टफिंग बनता है नारिल से और उसके लिए हम ले रहे हैं सूखा नारिल आप चाहें तो इसमें वैसे फ्रेश नारिल भी ले सकते हैं और उसमें डाली हमने छोटी इलाइची अब इन दोनों इंगिडिंस को हमने ग्राइंड करना इनने पीछना है ताकि फाइन पाउडर बन जाए यह दिखिए इतना फाइन पाउडर बनना चाहे है इसकी वैसे अब कॉंटिटी भी कम हो जाएगी और अब स्टफिंग बनाएंगे इस कराह में इसमें डालने पानी बहुत थोड़ा सबसे एक टेबल स्पून पानी डाला और डाला इसमें हमने जागरी यह जागरी या गुर है हमारा करीबन आदा कप अब इस गुर को हमने मेल्ट होने देना है वैसे पानी इसलिए डाला था ताकि यह जले ना अगर आपने गुर ऐसे यह जलने के बड़े हमने घ्ट मेल्ट होचा चूका है इसमें डाल रहा हमारे कोकुनねट और और इलाइची कपावडर है अची तरह से करना है मिक्स और इतनी गुमा होई पकाना है अभे पनाने मिक्स्शर को तब तक पकाना है जब भ़त मोइस्चर curd मुं junior को जाता है और आपको यह जैसे मोददक को इस वक्त अची तर से पकाना बहुत जरूरी है अगर हमने इसे कम पकाया और इसमें मौईस्चिर रहने दिया तो बाद में मोददक खाते वक्त काफी स्टफिंग के अंदर पानी पानी लगता है वो अच्छा नहीं लगता है तो इसे बिल्कुल अची तर से आटा जो हमने बनाया था गरम पानी में यह थोड़ा से थंड़ा हो चुका है इसे हम आप कलेट करें बोल में वैसी इतना थंड़ा होने चाहिए कि आप इसको हैंडिल कर पाए अपने हाथों के साथ अब इस आते को हमने अच्छी तरह से गूंण ना है जैसे आप रोटी का आटा घूंते हैं मसलते हाथ बस वैसे ही करना है और गूनते वब इसमें हम डालेंगे और पानी और डालेंगे देशीगी पानी इसलिए ताके यह आता थोड़ा और सॉफ्ट हो जाए और देशीग पानी हमारा गया करीबन आदे कब जितना यह आटा होना चाहिए इतना सॉफ्ट और स्मूथ ताकि जब आप इसकी लोई बना जब इसका मोदक बना तो इसमें क्रैक्स नहीं दिखने चाहिए अगर आपको ऐसे दिखे ऐसी हार्डनेस देखे तो आपको और पानी डालने चाह तो यह देखे है हमारा आटा रेडी हो चुका है देखे इतनी सॉफनेस और इतनी टेक्स्च्चर ऐसे स्मूथ होना चाहिए तो चलिए अब बनाते है गंपदी बपा के लिए मोदक चलिए मोदक बनानी के लिए बनाई एक छोटी सी लोई और अपने हाथों को कीजिए ग् हाथों से हर तरफ ताकि इसके जो डाइमेटर है वो बड़ा हो जयाए और यह बड़ा सा एक ठीक रोटी की जैसे हो जाए अगर आप इसे हाथों से नहीं करना चाहते तो आप इछे बेलंद पर रोल आओ कर सकते है जैसे आप पुई को रोलाओट करते है वैसे वे बड़ अब बनाते एक है आप जितना पतल साथ ततना बना अपम हैं उतना अच्छा को आप बना olsun हो और रहंग रिजाम के अगर थे कवरिंग की तब पक्रणुतक्र मृश सबने परकोक्वाह और इस थे कलियां बना पाए, बना दीजिए यह डिलिकेट होता है अगर आब इसे बहुत ही रफ़ली हांगिल करेंगे तो यह टूट सकता है और ये आटा बहुत सौफ्ट होता है तो ऐसे हमाई तरह कलियां बनाते जाएए तो ये बनाए हमने करीमेद नो कलियां और यह हमारा covering का readyness हो गया है इसमें डाल रहा है stuffing यह है नारेल और गुड का stuffing और इसे डालके हलके से press करके उपर की तरफ आपको मोदग को बांगते जाना है बंद करते जाना है तो यह हमारा पहला मोदग बन गया है इसी तरफ बना देंगे बाकई के सबमोदक, So, इसी तरह सब मोदक बनाने के बाद, इनहें स्टीम करेंगे हम इडली मेकर में, उसके और इडली मेकर को हमने रख गास पर पानी डाल दिया है बोईल होने के लिए, झब तक गरम होता है तब तक हम इडली मेकर के मोल्ड को ग्रीस कर रहें, देशी घी के साथ और इसमें रखते जाएंगे हमारे सब मोदक और यह मोदक से भरा मोल्ड इडिली मेकर में सब डालना है जब पानी में उबाला जाता है उसके पहले नहीं डालना तो यह भर बख to से संबल के निकाल येगा तो I hope आपका हमाई रेसिपी अच्छी लगी होगी अगर आप ट्राई करते तो हम्हें जरूर बताएगा कि आपके मुद्द कैसे बने और अगर आपका हमाई रेसिपी अच्छी लगे तो हमारी वीडियो को लाइक करेगा ऐसे शेर करेगा मेरे चानल को सब्सक्राइब जरूर करेगा थैंक यू फर वाचिंग